अलो प्यारे बच्चों, कैसे हो? मैं रहाना चिष्टी बुंदी राजस्थान से हाँ तो बच्चों, आज हम सीखेंगे बुनियादी मोर लिखना सीखने के लिए हमें सबसे पहले जरूरत होती है बुनियादी मोर सीखने की तो शुरू करें हाँ तो प्यारे बच्चों, हम सबसे पहले सीखेंगे सीखी लाइन बनाना तो आप भी मेरे साथ साथ प्रैक्टिस करें पैंसिल और नौटबुक लेकर आपको बेटना है और ऐसे यहाँ से शुरू करके यहाँ खतम करेंगे फिर यहाँ से शुरू करेंगे और यहाँ खतम करेंगे इस तरह से हमें सीधी सीधी लाइन खीचना है यह देखिए इसी तरह से आपको भी सीधी लाइन बनानी है इसके बार हम बनाएंगे खड़ी लाइन उसके लिए आपको उपर से नीचे आना है यह दूसरी लाइन यह हमारी तीसरी लाइन यह हमारी चोथी लाइन यह हमारी पांच की लाइन और यह हमारी छटी लाइन है ना असान इस तरह से आपको खड़ी लाइन बनानी है इसके बाद बच्चों हम बराएंगे तिर्ची रेखा तिर्ची रेखा में आपको इस तरह से राइन बरानी है इस तरह से इस तरह से और इस तरह से ये देखिए ये है हमारी तिर्ची रेखा इसके बाद हम इसके विपरेद दिशा में लाएंग खीचेंगे बच्चो ये देखें पहले हमने यहां से शुरू करके यहां लाए थे यहां से शुरू करके यहां लाए थे तो अब की बार हमें इसका उल्टा करना है यहां से शुरू करके और यहां लाएंगे यहां से यहां यहां से यहां यहां से यहां और यहां से यहां Very good, बहुत अच्छा आपने बनाया? चलिए अब इसके बाद आपने चंदरमा तो देखा होगा बच्चों चंदरमा कैसा होता है? ये और इंगलिश का CB आपने देखा होगा वो भी इसी तरह से होता है ये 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 हैं बच्चों हमारे बुनियादी मोर कहलाते हैं और ये सभी बुनियादी मोर हमारे लिखने के लिए अर्थिया होशक होते हैं ये देखिए ये बनाया हमने चंद्रमा जो की आधा है अब हम चंद्रमा का मूर इस साइड कर देंगे ये देखिए ये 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 और ये ये देखिए बच्चों इस तरह से हम चंद्रमा का मूर एक बार इधर और एक बार इधर करके बनाएंगे इसके बाद चलो, अब चंद्रमा का मूँ हम उपर आकाश की ओर करते हैं, ये ऐसे, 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 और ऐसे, वाद, देखिए, अब हमने चंद्रमा का मूँ उपर कर दिया है, अब इसके बाद हम पूरा चंद्रमा बनाएंगे, पूरा चंद्रमा कैसा होता है बच्चों, गोल, जैसे, मम्मी जी की बिंदिया होती है गोल, मम्मी जी की रोटी होती है गोल और दीदी की चूड़ी भी होती है गोल और सारी दुनिया गोल मटोल इस तरह से बच्चों हम बनाएंगे गोल ये गोल ये गोल और ये भी गोल आया इसी तरह से आपको भी गोल-गोल आकरतिया बनानी है और इसके बद बच्चों इस तरह से आपको एक जगह से शुवू करके दूसरी जगह खतम करना है ये हमारे चंडरमा की गोल आकरति तैयार होती है इसी तरह मम्मी की रोटी भी होती है पापा जब हमें पैसे देते हैं सिक्के तो वो भी होते हैं गोल गोल तो इस तरह से बच्चों हम ये बुनियादी आक्रतियां बुनियादी मोर बनाना सीख सकते हैं इसमें सबसे पहले हमने सिखा सीधी रेखा खीचना उसके बाद हमने सिखा खड़ी रेखा कीचना ये तिर्ची रेखा ये भी तिर्ची रेखा इसके बाद बच्चों हमने बनाया आधा चंद्रमा ये देखिए फिर हमने बनाया दुबारा आधा चंद्रमा जिसका मूँ इस साइट था फिर हमने बनाया फिर चंद्रमा जिसका म उपर की साइड था और सबसे लास्ट में हमने बनाया गोल चंदा मामा तो बच्चों आपने भी मेरे साथ साथ ये बनाया ना तो इसके बाद आपको ये जो आपकी पाठ्थे पुस्तक में दी हुई है सीधी रेखा उसके नीचे बच्चों देखिएं बिंदू बिंदू से दिये हुए हैं उनको आपको मिलाकर सीधी रेखा बनानी है ये जो हमने खड़ी रेखा बनाना सिखा था उसके बाद नीचे बिंदू दिये हुए हैं उनको मिलाकर हमने ये सीधी रेखा खीचनी है फिर आई हमारी तिर्ची रेखा ये भी तिर्ची रेखा तो ये नीचे जो बिंदू से दियो हुए है इनको पैंसिल से आपको गहरा करना है और तिर्ची रेखा बनाने का अभ्यास करना है फिर हम आगे बढ़ते हैं ये बनाया था हमने आधा चंद्रमा या इंगलिश का C इसी तरह ये बनाया था हमने दूसरा आधा चंद्रमा जिसका मूँ दूसरी तरफ था इसकी भी हमें नीचे अभ्यास के लिए जगर दी गई है तो इन बिंदूं उपर हमें पैंसिल मानी है और इने गहरा करना है ताकि हमारा अभ्यास हो सके इसके बाद हमारा था जो हमने चंद्रमा बनाये था उपर मू करके जिसे हम एंगलिश का यू भी कह सकते हैं तो इसके लिए भी आपको अभ्यास के लिए बिंदी दी गई है इन बिंदूं को मिलाकर पैंसिल से गहरा करना है और इस चंद्रमा को बनाने का आपको अभ्यास करना है इसके बाद हमारा आ गया गोल चंद्रमा इसको भी आपको नीचे मिलाना है और इसका अभ्यास करना है हाँ तो प्यारे बच्चों आपको ये पार्ट और ये अभ्यास पसंद आया होगा अगले पार्ट में फिर मिलेंगे तब तक के लिए बाई बाई